Hello Friends, Welcome to Editorial Analysis by Simplified Civil Services आज 2nd of May को तोटल तीन आर्टिकल डिसकस करेंगे फर्स्ट आर्टिकल जो डिसकस किया जाएगा वो है The Wrong Way to Fight Inequality इस आर्टिकल में हम Wealth Tax के बारे में चर्चा करेंगे Wealth Tax के फेवर में और अगेंस्ट में और अर्गुमेंट देखेंगे Wealth Tax होता क्या है प्री के परस्पेक्टिव से और मेंस के परस्पेक्टिव से Important एक मेंस का कोश्चन भी तयार करेंगे इस आर्टिकल से Next आर्टिकल जो डिसकस किया जाएगा वो है Sea Also Rises इसमें जो Indian Ocean का टेंपरेचर है वो बढ़ता जा रहा है उससे related study के बारे में चर्चा करेंगे जिसका data आपको पूछा जा सकता है प्री में और मेंस के परस्पेक्टिव से तो काफी important है प्लस जो ओशन का temperature बढ़ रहा है उसके consequence क्या होंगे ये भी आपको पूछा जा सकता है ये सारी चीज़े discuss करेंगे next article जो discuss किया जाएगा वो है a tax on aspiration इस article में हम inheritance tax के बारे में बात करेंगे जिस पर अभी recently बहुत ज़्यादा debate हो रही है inheritance tax होता क्या है well tax inheritance tax में दोनों के बीच में difference क्या है और इसके pros and cons की भी चर्चा की जाएगी अगर इसे लगा दिया जाता है तो फायदा होगा नुकसान होगा अगर आपको हमारा analysis पसंद आ रहा है तो please like करिए comment करिए share करिए and subscribe करिए अगर आपको इसकी pdf चाहिए तो आप हमारा telegram channel join कर सकते हैं जिसकी link नीचे दी होगी और directly आप search भी कर सकते हैं simplified civil services आइए शुरू करते हैं हमारा analysis हमारा first article है the wrong way to fight inequality यह article दा हिंदू में आया है GS3 economy means के perspective से important है prelims 2014 के perspective से और भी जादा important है इस article में हम wealth text के बारे में बात करेंगे और एक means का question तयार करेंगे क्या means में पूछा जा सकता है आपको critically analyze the case of wealth text to reduce inequality wealth text लगा करके क्या हम inequality को कम कर सकते हैं इसके pros and cons के बारे में आपको बात करना है basically जो wealth text है उसके favor में argument देंगे और उसके against में argument देंगे इस article के through यह means का question तयार करेंगे article आया क्यों है क्योंकि recently जो लोग सभा election चल रहे हैं उसमें redistribution of wealth के बारे में बहुत चर्चा हो रही है और जो recent reports आ रही हैं इंडिया में inequality से related वो बहुत grim picture reveal कर रही है तो इन दोनों को अगर हम mix कर दें तो यह article basically जो wealth tax है उसके ऊपर आया हुआ है और उसमें बताया गया है कि wealth tax लगाने के क्या pros and cons हो सकते हैं तो basically argument in favor of wealth tax and argument against wealth tax यह सारे aspect पर चर्चा करेंगे already हम कई बार discuss कर चुके है inequality से related data 2022 में अगर top 1% population की बात करें तो total wealth जो 1% population own कर रही है rich 1% वो 40% के around है और अगर हम total income की बात करें तो total income 22.6% के around है 22.6 bottom 50% की बात करें तो उनकी जो total wealth है वो 6.4% के around है और total income 15% के around है तो अगर आप देखें तो बहुत जादा inequality है 50% of population के पास total जो income है वो 15% है और top 1% जो rich है उनके पास 22% total income है तो यहां पर एक grim picture आपको देखने के लिए कि inequality level इंडिया में कितना जादा बढ़ चुका है अब wealth tax होता क्या है पहले इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं it is a direct tax on individual assets such as cash, shares and property यह basically wealth की बात कर रहा है और wealth tax में direct tax लगाया जाता है individual के उपर जैसे income tax होता है आपकी income के उपर लगता है उसी तरीके से wealth tax भी लगाया जा सकता है जिस पे लगाया जाएगा individual पे उसी को वो burden उठाना पड़ेगा therefore it is a direct tax it was introduced in 1957 for the first time post independence post independence के बाद इंडिया में पहली बार जो wealth tax था वो 1957 में introduced किया गया था और जो लगाया गया था वो कितना था 1% tax लगाया गया था over 30 lakh earning per year अगर आपकी income 30 lakh से अधिक है तो आपके उपर 1% wealth tax भी लगाया जाएगा हाला कि NDA government जब आई थी तो उन्होंने ये tax को wealth tax को repeal कर दिया था because of improper implementation properly ये implement नहीं हो रहा था इससे जो revenue मिलना चाहिए था वो नहीं मिल रहा था administrative cost बहुत जादा होते जा रही थी इसलिए जो सरकार है उन्होंने wealth tax को remove और repeal कर दिया था जो NDA की सरकार थी अब wealth tax के favor में जो argument है उसे देख लेते हैं जो हाई net worth इंडिविजवल है उन पर ये wealth tax लगाया जाएगा और उससे जो resources है वो reallocate होगी जो resources है वो पहले सरकार को मिलेगी और सरकार उस resources का social welfare में expenditure कर सकती है तो directly उसका contribution का होगा society में होगा सरकार जो है public goods की funding के लिए भी इस extra resource को use कर सकती है public goods मतलब जो non excludable और non rivalrous होते हैं जैसे की आपका education हो गया जैसे की आपका health sector हो गया इन sector में जो है extra resources सरकार use कर सकती है ताकि vulnerable section of society को lower status को बहतर education बहतर health provide की जा सके साथ-साथ जब wealth gap कम होता है तो society में cures भी नहीं होता है have and have not की जो situation है वो नहीं आती है lower status के जो section के लोग हैं वो जो upper status के लोग हैं उन पर attack नहीं करेंगे income हो जाएगी तो overall society में peace भी होगा यह भी एक बहुत बड़ा benefit होता है wealth tax का इसके अलावा एक और बहुत important benefit है wealth tax encourage productive investment over holding इसका मतलब क्या है माली जाब अपनी income बचा-बचा के रखे हुए हैं आपके bank account में साल दर साल जो income है वो बढ़ती जा रही है उसमें हर साल आपको tax भरना पड़ेगा let's say 2% आप जो है हर साल tax भर रहे हैं अपनी wealth पर इससे better क्या है आप उसको hold करके रखने से अच्छा है उसको कहीं पर आप invest कर दीजिए productive investment में अगर आप use करेंगे तो जो आपकी wealth है वो भी कम हो जाएगी जो आपकी income है वो भी कम दिखाई देगी और लोग फिर जो कम income है उस पर उन्हें कम tax भरना पड़ेगा लेकिन इससे benefit क्या होगा जब वो investment करेंगे तो aggregate demand बढ़ेगी जब बढ़ेगी तो supplier को production बढ़ाना पड़ेगा और supplier जब production बढ़ाएगा तो goods and services produce अपने आप बढ़ जाएगे supplier production बढ़ाएगा तो obviously उसे employment भी देना पड़ेगा तो overall GDP और employment पड़ेगा अगर हम इस tax को लगाते हैं तो क्योंकि जो income है जो की hold की हुई थी जो wealth है जो की hold की हुई थी उसका फिर properly इस्तमाल किया जा सकेगा क्योंकि unnecessary लोगों को tax भरना पड़ रहा है तो ये कुछ argument हो जाएगे जो की tax के favor में अब against में क्या argument है वो देख लेते हैं पहला और most important argument है flight of high net worth individual इंडिया से वो लोग जिनकी income या wealth बहुत जादा है वो कहीं और जाके shift हो जाएगे अपना base कोई और country में बना लेंगे ताकि उन्हें wealth tax ना देना पड़े और ऐसे में बहुत जादा नुकसान हो सकता है क्योंकि जो investment करते हैं वो investment नहीं हो पाएगा और investment नहीं होगा तो overall GDP और employment को धक्का लगेगा दूसरा क्या है high compliance cost इसकी जो compliance cost है वो बहुत जादा होती है administrative cost बहुत जादा होती है valuation करना asset का यह अपने आप में एक बहुत बड़ा dispute है और valuation अगर proper नहीं होगा तो dispute अगर बनता है तो litigation बढ़ जाएगी तो supreme court judiciary में burden बहुत जादा बढ़ जाएगा तो third जो है इसका disadvantage यही है कि asset valuation difficulty leads to litigation and increase the burden of judiciary next क्या है already high taxes अगर हम देखें तो अभी corporate taxes almost effectively 42% के आसपास है तो already बहुत जादा tax भढ़ रहे हैं और अगर यह well tax लगा दिया जाता है तो tax उपर से और high हो जाएगा ऐसे में जो income होगी वो बचेगी नहीं और will to work जो है कम हो जाएगी will to work and will to save यह दोनों चीज़े कम होगी तो लोग फिर क्या करेंगे ज्यादा मेह सकते and it could also harm consumption अगर बहुत जादा जो है invest कर दिया तो consumption नहीं हो पाएगा consumption of goods and services नहीं होगा तो overall aggregate demand कम हो जाएगी investment में जो demand बढ़ रही है वो consumption में कम हो जाएगी और ultimately जो effect होगा वो ना के बराबर होगा यह हमारे कुछ argument हो जाएगे जो की well tax के against में है अब article की बात कर लेते हैं article में जो है यह कहा गया है कि inequality को fight करने के लिए wealth tax लगाना सही तरीका नहीं है इनके हिसाब से जो top 1% richest लोग हैं वो top 1% पे इतनी wealth अमास इसलिए कर पा रहे हैं इतनी wealth जमा इसलिए कर पा रहे हैं क्योंकि वो special privilege from the government enjoy करते हैं उन लोगों को special privilege दिया जा रहा है सरकार के द्वारा अगर उनको जो है इतना special privilege ना दिया जाए जो pro business policies हैं उसे pro market policy बना दी जाए तो यह जो extra privilege हैं वो कम हो जाएंगे और जो wealth इन लोगों ने जमा करके रखिये वो भी automatically कम हो जाएगी और distribute हो जाएगी इसका मतलब यहाँ पर जो focus किया जा रहा है वो यह है क better यह है कि आप इस special privileges को हटा दीजिए और economy में competition बढ़ाईए इसका मतलब जो बाखी 10% लोग है या 50% लोग है जो कि bottom में है उनको उपर बढ़ने का मौका देना चाहिए जो monopoly है already established है in 1% richest के दोरा इस monopoly को खतम करिए ताकि lower status के लोग भी market में compete कर पाएं अगर वो भी competition तो wealth भी extra generate होगी healthy competition भी होगा consumer को भी benefit मिलेगा क्योंकि जो goods and services produce होंगे उसके prices भी कम हो जाएंगे अगर competition बहुत जादा होता है तो perfect competition वाली economy बनाई जा सकती है इंडिया में जो market structure है वो imperfect market structure है perfect competition वहां है नहीं जाद तर जो policies होती है सरकार की वो pro business policy होती है और वो भी जो top पे बैठे businessman है उनके favor में policies होती है इसे pro market policy करना है और जादा से जादा competition बढ़ाना है ताकि नए startups खुल पाएं ताकि नए companies खुल पाएं और यह जो already established लोग हैं इन्हें challenge कर पाएं तो यह तरीका होना चाहिए income inequality का wealth tax के क्या और issues यहां पर बताएगा है वो देख लेते हैं wealth tax के unintended consequences हो सकते हैं investor can actually shield themselves from higher taxes by lowering the amount of capital they invest in any venture based on their expected post tax income बहुत important यह point है यह argument दिया जा रहा है किसके against में wealth tax के against में किस तरीके से जो investor है वो अपनी wealth को छुपा सकते हैं और इस tax से shield कर सकते हैं खुद को यह समझते हैं investor क्या करता है invest करता है obviously invest कैसे कर रहा होगा इसके पास पैसा बहुत होगा तभी invest कर रहा होगा कहां invest करता है generally start up और companies में यह invest करते हैं in start up से इस company की equity और shares खरीद लेते हैं और बाद में जब equity share बढ़ जाते हैं तो उसे base देते हैं startup को क्या फायदा होता है उन्हें extra पैसे मिल जाते हैं company को expand करने के लिए sustain करने के लिए ठीक तो startup को भी benefit मिलता है और investor को भी अगर इस startup की value बढ़ जाती है तो उनको बहुत अच्छा return मिलता है जब return मिलता है तो उसमें अगर wealth tax लगा दिया जाए तो उन्हें extra tax भरना पड़ेगा जो extra tax ये भरेंगे तो इससे इनको नुकसान होगा तो investor क्या करेगा let's say अगर इन्हें 20 रुपए return मिल रहा था जब wealth tax नहीं था तो ये इस तरीके से invest करेगा startup में कि return जो है 20 रुपए ही बना रहा है और उसके लिए ये जो अपना investment है वो कम कर देगा और जो startup है उससे बोल मिल रहा है और उसे return उतना ही provide करना है अब return उतना ही देना है इसका मतलब जो भी profit हो रहा है startup का उससे वो return जो है investor को 20 रुपए देगा तो किसी और से लेकर देगा तो कहां से लेकर के देगा worker की जो income है वो कम हो जाएगी और investor को उतना ही पैसा मिल रहा होगा यहाँ पर startup के लिए भी नुकसान है और worker की income को भी बहुत जादा नुकसान पहुत सकता है तो हमारा जो main purpose था inequality कम करने का वो inequality और बढ़ जाएगी investor को well tax लगेगा ही नहीं वो अपने आपको इस tax से shield कर लेगा और ultimately जो burden आएगा well tax का वो किसके उपर आएगा जो आपके workers हैं उनके उपर और ये argument बहुत important argument है इसको आपको ध्यान रखना है इसके अलावा एक और यहाँ पर argument दिया जा रहा है कि जो wealth है वो basically capital assets के form में ही रखी जाती है possess की जाती है जैसे कि advance factories हो गया और consumer goods and services के form में नहीं रखी जाती है तो ये believe करना कि जो poor के living standards हैं वो इसलिए हैं क्योंकि जो rich हैं उनके पास maximum consumer goods हैं और जो poor है उनके लिए वो बसता नहीं है consumer goods और इसलिए जो consumer goods की cost है consumption goods की जो cost है वो बढ़ जाती है ये argument बहुत जादा गलत है in fact अगर हम बात करें तो जो capital assets होते हैं वो productivity of worker बढ़ा देते हैं अगर आप machine की बात करें अगर machine में एक lever को लगाया तो एक दिन में कई सारी चीजे produce हो सकती है चार लेवर को लगा कर भी आप जो है चारी शट बना रहे हैं और एक machine का इस्तिमाल करके एक lever जो है दिन भर में 40 शट बना रहा है तो लेवर की productivity बढ़ाने में उनकी income बढ़ाने में और overall goods and services के output को boost करने में ये जो asset होते हैं ये main role अदा करते हैं और यही asset basically आपके wealth होते हैं तो ये जो perception है कि living standards of poor कहीं न कहीं directly किसके कारण हो रहा है wealth जमा करने के कारण हो रहा है asset जमा करने के कारण हो रहा है ये perception गलत है तो overall wealth tax की बात करें तो उसके जो impact है वो economic growth और living standards पे negative पढ़ेंगे उसके सारे arguments यहां पर हमने हैं तो पढ़ सकते हैं सिर्फ इतना ही important था तो हमने wealth tax के favor में बात कर लिए उसके against में बात कर लिए अगेंस्ट में जो article में 2-3 extra points लिखे हुए थे वो भी हमने discuss कर लिए और inequality को कम करने का best solution यह है कि जो top 1% लोग हैं उनको जो है special जो privilege दिये जा रहे हैं जो pro business policies बनाई जा यह competition को encourage करना चाहिए अपने आप wealth distribute हो जाएगी ठीक तो यह article था hopefully पूरा article आपको समझ में आ गया होगा हमारा next article है a tax on aspiration यह article Indian Express में आया है GS3 economy means के perspective से important है prelims 2024 के लिए बहुत जादा important है inheritance tax बहुत जादा news में चल रहा है तो आपको pre और means दोनों में पूछा जा सकता है किस तरीके से wealth tax से अलग है इसकी बात करेंगे और जिन reasons के कारण wealth tax news में है उसी तरीके से inheritance tax भी news में है Congress का recently जो manifesto आया उसमें redistribution of wealth की बात की गई है और उसके बात जो Congress के recently एक लीडर है Sam Petroda उन्होंने कहा है कि inheritance tax के बारे में सोचा जा सकता है हाला कि Congress ने उनकी views को personal बताया है और अपने आपको से अलग कर लिया है लेकिन अब एक debate शुरू हो गई है inheritance tax के उपर तो inheritance tax क्या है और उसके favor में जो argument है और against में जो argument है उस पे चर्चा करनी ज़रूरी हो जाती है means में सारी चीज़े आपको पूछी जा सकती है It is a one-time tax that charge on a high value inheritance Basically ये one-time tax होता है और किस पे charge किया जाता है inheritance पे Let's say समझते हैं एक example के थुरू कि ए जो है person की property है 100 करोड की और उनकी death के बाद ये property उनके सुपत्र बेटे को B को transfer कर दी जाती है जब ये transfer होगा तो ये 100 करोड की property पे सरकार कुछ tax लगाएगी जो tax लगाए जाएगा उसे inheritance tax कहा जा रहा है ये one-time tax है क्यों one-time tax है क्योंकि property एक ही बार transfer होगी A से B के बीच में अगर अलग-अलग time पे transfer होती है तो उसके valuation के हिसाब से अलग-अलग tax लिया जाएगा अलाकि जो property transfer की जा रही है जो inheritance transfer किया जा रहा है वो generally एक ही बार जो death होती है उसके बाद ही होता है और उसके बाद ही ये tax लगाया जा सकता इसलिए इसे death tax भी कहा जाता है ये आपको ध्यान रखना होगा ये terms आपको पूछे जा सकते है अब ये wealth tax से different कैसे है It is different from wealth tax which is annual tax charge on wealth when owner is alive जो wealth tax होता है वो individual की income और wealth के उपर होता है और उसे हर साल ये wealth tax चुकाना पड़ता है जो भी वो income जमा करते जाएगा जो भी वो wealth asset जमा करते जाएगा उसके उपर सरकार 1% 2% tax लेगी वो wealth tax कहलाता है ठीक और inheritance tax one time होता है और wealth tax हर साल लगाया जा सकता है inheritance tax is paid by the person who inherit money और asset किसके दोरा चुकाया जाता है ये tax जो B होगा A यहाँ पर father थे B उनके बच्चा था तो B के पास जब ये property पहुचेगी तो जो property का valuation होगा उसके हिसाब से सरकार उस पर कुछ percent tax लेगी और ये B को ये tax चुकाना पड़ेगा क्योंकि A की तो death हो चुकी है तो वो तो नहीं देंगे न tax रहेंगे ये नहीं तो कैसे देंगे तो जो रहेंगे जिनको ये property मिली है उनको ये tax चुकाना पड़ेगा तो favor में argument similar होंगे जो wealth tax वाले हैं सरकार को extra resources मिलेंगे जो wealth gap है वो कम हो जाएगा inequality कम होगी generation to generation जो लोग wealthy हैं उन पे tax लगाएंगे तो उनकी जो overall wealth है वो कम होगी और उसे हम redistribute कर पाएंगे जो जमिदार हैं, साहूकार हैं जो हमेशा से rich लोग हैं उनकी wealth कम हो सकेगी इसी तरीके से अब इसके against में यहाँ पर कुछ argument दिये गए हैं inheritance tax की बात करें तो बहुत सारी countries, United States European country, even emerging countries like Brazil और South Africa यहाँ पर भी inheritance tax लगाया जाता है लेकिन अगर हम देखें कि यहाँ पर जो top 10% है उनके पास जो share of wealth है वो कितना है, तो 85.6% के around South Africa में हैं, 79% के around Brazil में हैं और 70% के around United States में इंडिया और चाइना की बात करें जहाँ पर inheritance tax नहीं हैं वहाँ पर 10% लोगों की अगर wealth की बात करें तो कम है इन country से जो data है वो clearly यह show कर रहा है कि जो inheritance tax है cannot be used for equitable wealth distribution inheritance tax लगाने से जो wealth distribution है वो बिल्कुल भी नहीं हो रहा है क्योंकि जहाँ पर inheritance tax है वहाँ पर wealth का जमावड़ा जादा है wealth का gap जादा है और जहाँ पर inheritance tax नहीं है जैसे कि इंडिया और चाइना में वहाँ पर top 10% वालों की wealth कम है relative to other country ठीक है next argument का है inheritance tax can be avoided by wealthiest individuals either by utilizing asset asset exempt from the tax such as business, agriculture, property, pension funds और by transferring their wealth above the taxable threshold well before their death जो wealthiest individual होंगे वह inheritance tax avoid कर सकते हैं loopholes निकाल निकाल करके जैसे कि हो सकता है कि जो अपनी wealth है उसे वो उस जगा ट्रांसफर कर दे जहां पर tax नहीं लगता है जैसे कि agriculture land में उनने ट्रांसफर कर दी तो agriculture land में तो आपको tax नहीं लग सकता convert कर आ जी अपनी land को individuals है जो wealthiest individual है वो बच सकते हैं और नुकसान किसको होगा जो middle class लोग है जिनके पास एक एकर दो एकर या फिर घर है इस तरह की property है उनको बहुत जादा नुकसान होगा माबाप जो है अपने बच्चों के लिए एक घर बनाते हैं अपने लिए एक घर बनाते हैं और फिर वही transfer करते हैं middle class income की तो यही कहानी है वो एक घर अकेला होता है जो की transfer होता है किसके नाम पे? inheritance के नाम पे और उस पे भी अगर आपको बहुत tax भरना पड़े तो बहुत जादा नुकसान होगा किसका middle class लोगों का next argument है जो inheritance tax है अगर यह बहुत जादा high लगा दिया जाता है जैसे कि United States में 45-50% के around inheritance tax लगा होगा इसका मतलब आपकी एक करोड की property में 50 लाग सरकार को देना है तो इस case में जो लोग होंगे वो investment करना छोड़ देंगे capital accumulating नी करेंगे बोले सरकार को ही तो देना है हमाएं बच्चे को तो पैसा जाई नहीं रहा है क्या करेंगे जमा करके सारा का सारा consume करो consume करेंगे तो investment नी करेंगे इन्वेस्मेंट नी करेंगे तो company expand नी होगी तो aggregate demand नी बड़ेगी तो supply नी बड़ेगी, supply नी बड़ेगी तो GDP नी बड़ेगी और GDP नी बड़ेगी तो employment नी बड़ेगा overall economy को बहुत जादा नुकसान हो सकता है inheritance tax से इस argument के हिसाब से चीज़ है clear है इसके अलाबा inheritance tax जो है जो family है उनको force कर सकता है कि वो अपने family business या assets को base दे जो real estate के उनकी land है उसे base दे उससे क्या होगा जो base देंगे वो cash में आ जाएगा और उस cash को distribute कर देंगे cash को पकड़ पाना असानी होगा black money भी बहुत जादा बढ़ सकती है इन सारी चीज़ों से और inheritance tax से बच जाएगी लेकि नुकसान क्या होगा जो family business होगा वो जो है खतम हो जाएगा जो पहले आपकी जीवनी का साधन था आपके बच्चों की भी जीवनी का साधन बन सकता था वो अब खतम हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर tax बचाने के लिए family assets को base दिया गया है यह एक बहुत बड़ा issue आ सकता है इसके अलावा administrative burden भी बहुत बड़ा आएगा किस तरीके से valuation करोगे किस तरीके से आप जो asset है उसको उसकी value को count कर रहे है इससे dispute होंगे, litigation बढ़ेगी जैसे कि well tax में बात किये तो यह सारी चीज़े आएगी इसके अलावा जो videos हैं या फिर NRIs हैं उनके लिए burden भी बहुत ज़ादा बढ़ जाएगा जो tax administration की procedure है उसको follow करने में लगी होंगे administrators जैसे ही कोई खतम होता है तो फिर उस समय that certificate बनाने के बाद यह सारी चीज़े procedure सुरू हो जाएगी तो video के लिए जो की already जो है emotional और financial stress में है उसको यह procedure follow करने पड़ेगी कितना harassment होगा तो इस तरह की problem भी बहुत सादा हो सकती है next और most important point है कि इंडिया में जो social security system है वो बहुत ही poor है अना robust security social security system नहीं है in fact जो middle class के लोग होते हैं वो इन ही property पे कई बार rely करते हैं इसी को बेच करके वो जो है कुछ income कमा लेते हैं और उसी को bank में रखके interest कमा लेते हैं और उसी से उनका काम चल रहा है अब सरकार employment तो दे नहीं पारी है employment है नहीं और जो property है उसे भी ले ले रहे हैं कि उनके मावाब ने जमा करी especially middle class के जो लोग हैं वो उपने एकाद जमीन खरीद लिए एकाद घर खरीद लिए उसमें भी सरकार ने अगर आधा ले ली तो बहुत जादा नुकसान जाएगा तो ये basically इसके कुछ issues हो जाएंगे इसके अरावा capital flight हो जाएगी जो high network individual है वो भाग जाएंगे इंडिया से ये सारी चीज़े भी होगी उससे ultimately investment कम होगा और overall नुकसान होगा तो जो हमने wealth में बात किये थे वो सारे argument यहाँ पर भी fit बैठेंगे कुछ extra argument यहाँ पर जैसे वीडियो वाला financial stress, emotional stress यह वाली चीज़े important हो जाएगी इसके अलावा social security system robust नहीं है यह वाला point भी important हो जाएगा hopefully यह सारे article आपको clear है next और आज का last article है see also rises यह article the hindu में आया है GS3 environment means के perspective से बहुत important है prelims 2024 के लिए बहुत important है information based article है data based article है recently एक study की गई है by the scientist of Indian Institute of Tropical Metrology पुने and other international institution के दारा जिसमें यह बताया गया है कि जो expected global carbon emission trend है वो बहुत ज़ादा impact करेंगे किसको Indian Ocean को report में बात की गई है कि जो Indian Ocean है अभी उसका temperature लगभग 1.2 degree के around जो है बढ़ चुका है और यह अगले 60 से 70 सालों में by 2100 कितना हो सकता है 1.7 degree से 3.8 degree के around overall temperature बढ़ सकता है अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में जो heat wave से उसकी frequency बहुत जादा बढ़ चुकी है में का मन्त है हलाकि इसलिए भी heat wave है लेकिन frequency बढ़ने का कारण global warming है greenhouse gas emission है जिसके कारण overall climate change हो रहा है global warming हो रही है और इसी के कारण heat wave की frequency बढ़ गई है study में warn किया गया है कि यह जो land heat wave है इसका counterpart marine heat wave इसकी frequency भी बढ़ जाएगी अगर इंडिया नोशन इसी तरीके से warm होता चला जाएगा उससे होगा क्या जो coastal area यार उन्हें बहुत जादा नुकसान होगा जो land heat waves चल रही है वो तो चल ही रही है coastal area में marine heat waves के कारण भी बहुत जादा नुकसान हो सकता है लोगों का लोगों की जान जा सकती heat stroke आ सकते हैं productivity कम हो सकती और जितने भी consequences और bad impact हैं वो सारे के सारे पढ़ सकते हैं marine heat wave के कारण अब sea surface temperature rise हो रहा है इंडिया नोशन का temperature ओवर और बढ़ रहा है तो एक और चीज होगी formation of tropical cyclone बहुत तेजी से बढ़ जाएंगे ठीक कितनी frequency बढ़ेगी यहाँ data दिया हुआ है जो study की गई है उसके हिसाब से जो current average है वो 20 days per year का है यह 220 से 500 days per year के असपास हो जाएगा इसका मतलब 220 दिन आपके tropical cyclone जो है कभी भी आ सकते हैं अभी 20-25 days के आराण एक साल में tropical cyclone का formation होता है तो आपको हमेशा ही त्यार रहना पड़ेगा इतनी जादा frequency बढ़ जाएगी इसके अलावा जो permanent heat wave state है वो भी बनी रह सकती है क्योंकि marine में मतलब इंडियन ओशन में हमेशा heat wave रहेगी तो land में ज़रूर पानी आ रहेगी लेकिन वही हवाय जो है आपके coastal area में आएगी और एक permanent heat wave situation भी बन सकती है इससे होने वाले नुकसान में और क्या क्या हो सकता है coral bleaching हो सकती है coral reef बहुत important है क्यों important है क्योंकि biodiversity बहुत ज़ादा होती है इसे tropical rainforest of ocean भी कहा जाता है बहुत ज़ादा biodiversity बहुत ज़ादा species यहां पाई जाती है अगर coral reef नहीं रहेगी coral breaching हो जाएगी तो यह जो species है वो extinct भी हो सकती है तो biodiversity को बहुत खतरा है इसके लाबब फिशरी सेक्टर को भी बहुत खतरा होगा fishes भी extinct हो सकती है और उसके कारण जो livelihood है उसको बहुत नुकसान बहुत सकता है जो sea surface temperature है वो तो बढ़ ही रहा है overall जो ocean है उसकी thermal capacity भी बढ़ रही है इसका मतलब अगर हम नीचे जाते हैं 2000 meter ocean के अंदर तो वहाँ पर भी जो temperature है वो rise होता हुआ दिख रहा है तो overall जो consequences होंगे tropical cyclone की frequency बढ़ेगी severe tropical cyclone आएंगे इसके लाबा आपका जो monsoon है वो भी erratic monsoon आने लगेगा क्योंकि temperature जो है sea का बदलता जा रहा है तो overall जो हवा है उसका रुख क्या होगा नहीं बताया जा सकता next क्या issue होगा जो आपके flood है वो भी erratic होगे उसकी frequency भी जादा होगी और drought है उसकी frequency भी जादा होगी तो इस तरीके के issue हो सकते है इंडियन ocean में इंडियन ocean country को face करने पर सकते है तो इंडिया को क्या करना चाहिए है इंडिया को बाकी countries के साथ मिल करके data analysis करने की ज़रत है इंडियन ocean पे जादा study करने की ज़रत है और जिस तरीके से चीजें हो रही है उसका data और उसके impact पे focus करने की ज़रत है और उसके हिसाब से फिर steps और measures लेने की ज़रत है ताकि इंडियन ocean का जो temperature बढ़ रहा है उसे कम किया जा सके और overall जो उसके consequences हैं यह हमार आर्टिकल था hopefully आर्टिकल आपको पूरा clear हो गया होगा that's it for today, thank you and enjoy your day